इस वक्त के साथ मेरी उम्र भी बढ़ने लगी है घर वाले तो कुछ नहीं कहते पर उनकी आँखें सवाल करने लगी है सो गाइस आप लोग कैसे हैं आई होग गाइस आप लोग अच्छे होंगे सो गाइस फिलाल अभी में घर से थोड़ी दूर गाउं के बगल ब्लॉक सूट करने निकला हूँ और आज के इस ब्लॉग में मैं काफी ज़्याद एक्साइट भी हूँ क्योंकि आज के इस ब्लॉग में मैं आप सभी को अपना इंट्रोडेक्शन देता हूँ कि मैं कौन हूँ, कहां से हूँ और क्या करता हूँ और मैंने ब्लॉगिंग क्यों स्टार्ट किया मैं ना कभी भीड के साथ चल ही नहीं पाया क्योंकि मुझे मालूम था कि उस भीड में मैं कभी जीत ही नहीं पाऊँगा इसलिए मैंने अपना अलग रास्ता चुना और मुझे अपनी लाइब में कुछ बड़ा करने का एक सपना है और उस सबने को सच करने के लिए मैं एक बड़ा कदम उठाने जा रहा हूँ अगर मुझे कुछ चाहिए तो गाइस मुझे आप सभी का प्यार और सपोर्ट चाहिए तो चलिए हम चलते हैं किसी अगले लोकेशन पर जहां पर मैं आप सभी को अपने बारे में जादा से जादा बता सकूँ है जिससे कि आप सभी लोग मेरे से थोड़ा सा क्लोज हो सकें सो गाइस अभी मैं कोई अच्छा सा लोकेशन डूण रहा हूँ जहाँ पर मैं बैट कर आप सभी को अपने बारे में बता सकूँ So guys, अभी हम जो ढून रहे थे अच्छा सा location वो मुझे मिल चुका है और अब हम चलते हो उस location पर और फोन को करते हम ट्राइफोर्ड में सेट और फिर आराम से बैट कर आप सभी को मैं अपने बारे में बताता हूँ So finally guys, मैं उस location पर आचुका हूँ और आप देख रहे हैं इस location का विए काफी ज़्यादा प्यारा आ रहा है तो चलिए इस प्यारा से location के साथ अपना introduction शुरू करते हैं हो जाएगा इसके अलाओं में उत्तरपरदेश के आउध्याजिले से ब्लांग करता हूँ मैं proud करता हूँ कि मैं एक इंडियन और आउध्यावासी हूँ अग्टी family members की बात करें तो मेरी family में total पांच members है मेरे ममी पापा मेरी दो बेहने और मैं single यानी एक लोता तो मैं एक लोता हूँ तो आप यह मस्सोचना कि मुझे सबसे ज़्यादा प्यार मिलता होगा मेरी family में ऐसक कुछ भी नहीं है मेरी family में ऐसक कोई भी भेदवाओ नहीं है मगर हाँ मेरी family मुझे काफी ज़्यादा प्यार करती है और मैं भी अपनी फैमिली से काफी ज़्यादा प्यार करता हूँ तो गाइस मुझे जितना मेरे बारे में मालूँ था मैंने आप सभी के साथ सिर्ख किया तो मेरे लिए एक काफी ज़्यादा खुशी की बात है कि मैं जो करना चाहता था मेरे फैमिली करने दे रही है तो कहते हैं उम्मीद उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए आपकी जिन्दगी में अगर आपको किसी मंजिल से महबत है उतार चड़ाओ तो आएंगे जिन्दगी में अच्छे बुरे वक्त भी आएंगे लेकिन आपको एक ना एक दिन आपकी मंजिल जरूर मिल जाएगी आज का हमारा वलोग आपको पसंद आगा गाइस तो अपने दोस्तों के साथ सेर करें और अच्छे चे कमेंट्स करें गाइस और काभी ज़्यादा प्यार और सपोर्ट करें गाइस मिलते हैं जल्दी अगले ब्लोग के साथ तक तक के लिए बाइबाए और टे कियर